किन्नरों का दिया हुआ चैलेंज कभी खाली नहीं जाता एक किन्नर ने दूसरे किन्नर को दो दिन पहले ही मोत के घाट उतारने की धमकी दी थी उसको दूसरे दिन ही किन्नर ने अमली जामा पहनाया किन्नर के शव यात्रा निकालने के पहले ही आरोपी किन्नर को पुलिस ने धर्दवोचा यह उनकी काम्याबी है वसूली के लिए इलाके को लेकर मृत क्षाया और सोनू किनर को काजल किनर ने धमकी दी थी कि मेरे शेतर को छोड़ कर चला जा नहीं तो इसका परिणाम मोत देकर चुकानी होगी इस मामले में दिल्चस्प पहलू यह भी है कि किसी भी किनर की मोत उसका अंतिम संसकार रातरी में ही किया जाने का मिथक परचार्ग है आज दिन में ही किसी किनर की अंतिम यातरा निकलने पर यह लोगों में चर्चा का विश्य बना हुया है 36 गड़ के भिलाई नगर कंट्रोल रूम में शहर अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक रोही जान ने बताया कि रविवार सुभे राजीव नगर दुर्गे में एक खाली प्लाट में एक बोरी में भर कर फैके गई संदीक दुवस्तु के बारे में लोगों ने पुलिस को सूचना दी है दुर्ग थाने की पुलिस ततकाल मोके पर पहुंची बोरे को खोल कर देखने पर उसमें एक लाश मिली है लोगों ने देखकर उसकी पहचान उसी महोले में रहने वाली सोनु उर्फ छाय किनर के रूप में की है लाश के गले तथा पेट में किसी धारदार हत्यार से दुवार किया गया था एफ एसल टीम वर्डॉक स्वाइड को मोके पर बुलाया गया है पुलिस अधिक्षक प्रकर पांडे ने ततकाल टेम बना कर वरिष्ट अधिकारियों के मांग दर्शन में आरोपी के धर पकड़ की कारेवाही है तू आवश्यक दिशा निर्देश जारी किये थे गटना में इस्तमाल किया गया औजार पुलिस ने बरामत कर लिया है आरोपिया काजल किंणर नगर साहु गुरुजी का मकान दुर्गे को गिरफतार किया गया है अब पुलिस उसे अदालत पेश कर रिमान लेगे जे बीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट अल जे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइग शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद